हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं homomorphism के बारे में। सबसे पहले मैं आप लोगों को इसकी डेफिनेशन बताऊंगी कि homomorphism क्या होता है एंड then हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से। तो देखिए, हमारे पास है, ये हो गया हमारा डोमेन और ये हो गया हमारा कोडोमेन। इसको हमने नाम दे दिया G group under this operator और ये हमारा दूसरा ग्रुप हो गया, इसको हमने नाम दे दिया G dash under this operator. तो एक ऐसी मैपिंग जो डोमेन से कोडोमेन पे मैप कर रही है, उस मैपिंग को हमने नाम दे दिया फाई। That means कि फाई जो मैपिंग है ये हमारी है जी से जी डैश पे। तो इस मैपिंग को हम homomorphism कब कहेंगे, अगर आप यहाँ से दो दो ऑपरेटर ले रहे हो, ए और सॉरी ऑपरेटर नहीं एलिमेंट्स, यहाँ से हम दो एलिमेंट्स ले रहे हैं, तो इस एलिमेंट ए और बी पर हमारा कौन सा ऑपरेटर लगेगा, जो इस ग्रुप का है, डोमेन का है। तो इस पे अगर हम ये मैपिंग लगा रहे हैं वो किसके बराबर आ जाए, फाई ऑफ ए, और इसका ऑपरेटर ये है, एंड फाई ऑफ बी। अगर इस कंडीशन को ये मैपिंग होल्ड करती है तो हम बोलेंगे कि ये homomorphism है। ठीक है, homomorphism है कहाँ से कहाँ तक, फाई से जी टू जी डैश पे। जैसे कि जैसे एग्जाम्पल, अगर phi of A plus B ले रहे हो और जो भी ऑपरेटर उस टाइम पे काम करेगा, मतलब आप अलग अलग करके इस तरीके से उसको लिख सको। फाई ऑफ बी हो गया, if it is phi of A into B तो कुछ इस तरीके से फाई ऑफ ए इंटू में फाई ऑफ बी हो गया। तो डोमेन कोडोमेन का जो ऑपरेटर रहेगा वो आपको इधर दिखेगा और जो डोमेन का ऑपरेटर होगा वो इस साइड दिखेगा। तो जब आप इसको इस तरीके से लिख सको तो हम उस मैपिंग को क्या बोलते हैं, होमोमॉर्फिक मैपिंग बोलते हैं। ठीक है, और जैसे कि ये फाई ऑफ ए क्या है, ए यहाँ पर कोडोमेन पे एक एलिमेंट को मैप कर रहा होगा तो वो हो जाएगा हमारा फाई ऑफ ए, और ये जिसको मैप कर रहा होगा वो हो जाएगा फाई ऑफ बी। ओके, तो अब आ जाते हैं इसकी प्रॉपर्टीज़ पे। फर्स्ट प्रॉपर्टी देखिए, पहली प्रॉपर्टी है एफ। यहाँ पर हम ये मान के चल रहे हैं, ये प्रॉपर्टी स्टार्ट करने से पहले एफ क्या है, यहाँ पे एक होमोमॉर्फिक मैपिंग है from G to G dash. ठीक है, और फर्स्ट प्रॉपर्टी फिर इसकी हो जाएगी कि एफ ऑफ ई, अगर एफ जो है होमोमॉर्फिक है, क्योंकि इसकी हम प्रॉपर्टी देख रहे हैं तो homomorphism है यहाँ पे, तो एफ ऑफ ई हमेशा किसको मैप करता है, ई डैश पे। मतलब कि जो आइडेंटिटी एलिमेंट है ग्रुप जी का वो हमेशा मैप करेगा identity element of G dash. तो ये हमारा जी हो गया, दिस इज जी डैश, यहाँ पे फंक्शन एफ हो गया जो कि होमोमॉर्फिक है। तो आइडेंटिटी एलिमेंट हमेशा मैप करता है आइडेंटिटी एलिमेंट को। यहाँ पर ई डैश जिस जस्ट हम इस वजह से लिख रहे हैं ये शो करने के लिए कि ई डैश जो है आइडेंटिटी एलिमेंट है जी डैश का और ई आइडेंटिटी एलिमेंट है जी का। तो ये आप डिफ्रेंशिएट करो कर सको, इसलिए हमने इस तरीके से रिप्रेजेंट किया हुआ है ग्रुप के अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो आइडेंटिटी हमेशा आइडेंटिटी को मैप करेगा जब हमारी मैपिंग कैसी हो, होमोमॉर्फिक हो। सेकेंड प्रॉपर्टी है F of A inverse is equals to F of A का होल इनवर्स। यहाँ पर जो इनवर्स इमेज, हम इमेज की बात कर रहे हैं, जो इमेज होगी इनवर्स ऑफ एन एलिमेंट की, उसका अगर इनवर्स देखोगे, overall the statement is the image of inverse of an element is inverse of image of that element. अब जैसे यहाँ पर ये हमारा जी है, ये जी डैश है, मैपिंग कहाँ से हो रही है, एफ से। तो ए जो एलिमेंट है वो किसको मैप करेगा, वो मैप करेगा एफ ऑफ ए को। और यहाँ पर ए इनवर्स भी कोई एलिमेंट होगा, क्योंकि हम ग्रुप की बात कर रहे हैं तो इनवर्स तो एग्जिस्ट करेगा, वो मैप करेगा किसी एफ ऑफ ए इनवर्स को। तो इसकी बात हो रही है, एफ ऑफ ए इनवर्स किसके इक्वल होगा, एफ ऑफ ए के होल इनवर्स की। मतलब कि होमोमॉर्फिक की कंडीशन में इसको इसके इक्वल लिखा जा सकता है, इसके इनवर्स के बराबर होगा वो। तो ये जो इनवर्स है वो इस तरीके से लिखा जा सकता है, ये इसकी सेकेंड प्रॉपर्टी है। देन थर्ड प्रॉपर्टी है if F of A is equals to X है, so this implies F of A A to the power R is equals to X to the power R, अगर for all R belongs to Z. यहाँ पर अगर ये कंडीशन होल्ड होती है तो क्या मतलब यहाँ से आर जो ले रहे हो आप इंटीजर्स से ले रहे हो, अगर ये कंडीशन होल्ड होती है, एफ हमारा होमोमॉर्फिक मैपिंग है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बोलते हैं कि F A is equals to X है तो आप क्या कर सकते हो, सेम पावर दोनों साइड रेज कर सकते हो, दोनों साइड सेम पावर रेज करोगे, सपोज करो हमने आर रेज किया है तो उसको इस तरीके से लिखा जा सकता है, मतलब A to the power R हो जाएगा और एक्स भी टू दी पावर आर हो जाएगा। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है order of F A, order of F A divide करता है, divides order of the element. तो ये I hope आपको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे ए क्या है, एक एलिमेंट जो जी का है, इसकी इमेज एफ ऑफ ए है, तो जो एफ ऑफ ए का ऑर्डर होगा वो किसको डिवाइड करेगा, एलिमेंट के ऑर्डर को डिवाइड करेगा। फिफ्थ प्रॉपर्टी है If order of ए कैसा है, फाइनाइट है, तो ये इम्प्लाइज ये करता है कि इसकी जो इमेज का ऑर्डर होगा वो भी कैसा होगा, फाइनाइट ही होगा। बट अगर आप अपोजिट बोलना चाहो कि ऑर्डर जो है एफ ऑफ ए का वो फाइनाइट है, तो क्या ये इम्प्लाई करेगा कि ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट हो? ये रॉन्ग है। बट अगर ऑर्डर ऑफ ए फाइनाइट है तो उसकी इमेज का ऑर्डर भी फाइनाइट होगा। बट अगर इमेज का ऑर्डर फाइनाइट है तो ये नहीं कह सकते कि एलिमेंट का ऑर्डर भी फाइनाइट होगा। तो ऐसे बात की जा सकती है, बट इसका कन्वर्स ट्रू नहीं है। सिक्स्थ, आइसोमॉर्फिज्म की अगर हम बात करें, जो रिलेशन है ऑफ आइसोमॉर्फिज्म का, आइसोमॉर्फिज्म वो कैसा होता है, एक इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। इक्विवेलेंस रिलेशन, इक्विवेलेंस रिलेशन में हम वही प्रॉपर्टीज सारी सेटिस्फाई करते हैं, जैसे कि पहली प्रॉपर्टी रिफ्लेक्सिव की हो गई, सेकंड प्रॉपर्टी सिमेट्रिक की हो गई, थर्ड प्रॉपर्टी ट्रांजिटिव की हो गई। तो जो आइसोमॉर्फिक का रिलेशन होता है वो एक इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। सेवेंथ, सेवेंथ प्रॉपर्टी है, इफ़ ये हमारा ग्रुप जी है, दिस इज जी डैश, और एच हमने मान लिया कि इसका कोई सब ग्रुप है, एच सब ग्रुप है किसका, जी का, देन जो एफ ऑफ एच होगा, एफ ऑफ एच ये हो जाएगा, इफ दिस इज एच तो एफ ऑफ एच हमारा ये होगा, कहीं मैप करेगा किसमें, तो एफ ऑफ एच भी क्या होगा, सब ग्रुप होगा जी डैश का। एट्थ प्रॉपर्टी है, सेम हम इसी से समझ लेते हैं एट्थ प्रॉपर्टी, ये तो सब ग्रुप के लिए था, नेक्स्ट प्रॉपर्टी नॉर्मल के लिए भी कही जा सकती है। जो इमेज है, if image of sub group of H under homomorphism is normal, अगर एफ ऑफ एच अगर नॉर्मल है देन एच भी नॉर्मल होगा। एफ ऑफ एच जो सब ग्रुप हमने बोला, यही सेम रिजल्ट नॉर्मल के लिए होल्ड करता है। फर्स्ट वाले केस में तो हमने ये कहा कि अगर ये सब ग्रुप है सेवेंथ प्रॉपर्टी में, अगर ये सब ग्रुप है तो एफ ऑफ एच भी सब ग्रुप होगा। अब हम कोडोमेन से बात कर रहे हैं एट्थ प्रॉपर्टी में नॉर्मल सब ग्रुप के लिए। अगर एफ ऑफ एच जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप है जी डैश का, तो एच भी नॉर्मल सब ग्रुप होगा जी का। नाइन्थ प्रॉपर्टी है, अगर हम अबेलियन ग्रुप है हमारे पास, सपोज करते हैं कि जी कोई अबेलियन ग्रुप है, तो उसकी होमोमॉर्फिक इमेज भी कैसी होगी, अबेलियन ग्रुप ही होगी। कभी भी अबेलियन ग्रुप जो है वो ऑन टू homomorphism नहीं होता नॉन अबेलियन ग्रुप पे, या कभी भी cyclic group non cyclic group पे ऑन टू होमोमॉर्फिक नहीं होता, ठीक है। और टेंथ प्रॉपर्टी है यही सेम रिजल्ट, अगर साइक्लिक ग्रुप है हमारे पास जी तो वो भी किसी साइक्लिक ग्रुप पर ही मैप करेगा। और आप अगर कन्वर्स बोलना चाहते हो तो आप इस तरीके से बोल सकते हो कि कभी भी अबेलियन ग्रुप नॉन अबेलियन पे नहीं मैप कर सकता, और साइक्लिक ग्रुप किसी भी नॉन साइक्लिक ग्रुप पे मैप नहीं करेगा, मतलब ऑन टू homomorphism की बात यहाँ पर हो रही है। तो ये थी इसकी प्रॉपर्टीज़। आई होप आपको homomorphism का की जो डेफिनेशन है वो क्लियर हो गई होगी। इनकेस कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.